ऐसा भी नहीं है कि ये चीज़ इंडिया में पहले कभी नहीं हुई है, कई बार हो चुकी है, लेकिन आजकल में ये टॉपिक indian express के एक्सप्लेन सेक्शन में आया था और आया था इसलिए क्योंकि कॉन्टेक्स्ट बड़ा इंपॉर्टेंट था। नए जो Chief Justice of India बने हैं C J I U U Lalit, उन्होंने अपने अपॉइंटमेंट के कुछ घंटों के अंदर ही एक full court meeting बुलाई और उसमें कुछ जो है इंपॉर्टेंट चीज़ें उन्होंने बताई कि अगले तीन महीने जो Chief Justice of India रहेंगे, बड़ा शॉर्ट टर्म है उनका, अभी आ रहे हैं और नवंबर एट को वो रिटायर भी हो जाएंगे Supreme Court से। तो इस छोटे से टर्म में उनके क्या उद्देश्य हैं, उनका क्या एजेंडा रहेगा Supreme Court में, क्या चीज़ें वो करेक्ट करना चाहेंगे, उसके लिए अर्जेंटली अपॉइंटमेंट के कुछ घंटों के अंदर ही उन्होंने full court meeting बुलाई। तो आज के इस छोटे से वीडियो में जानने की कोशिश करेंगे, समझेंगे कि ये full court meeting क्या होती है, क्या कोर्ट फुल हो जाता है या पूरा का पूरा कोर्ट किसी चीज़ को अटेंड करता है। अगर मैं पूरे वीडियो को आगे ना ले जाके एक लाइन में ख़त्म करना चाहूँ तो full court meeting is that meeting of the Supreme Court which is attended by all the जजेस ऑफ द कोर्ट। तो Supreme Court में जितने भी जजेज हैं सारे लोग including the Chief Justice of India, जब एक मीटिंग को अटेंड करेंगे तो इसी को हम लोग full court meeting कहते हैं, क्योंकि कोर्ट के सारे जजेज आ गए तो full court meeting हो गई। लेकिन आगे का एक्सप्लेनेशन इंपॉर्टेंट है, बने रहिए क्योंकि इससे आपको बहुत अच्छे फॉर्डर पॉइंट मिलने वाले हैं मेंस के लिए। एनीवे, कॉन्टेक्स्ट तो आप जान गए। नए Chief Justice of India ने अपने अपॉइंटमेंट के कुछ घंटों के अंदर ही full court meeting बुलाई और जो उसमें एजेंडा था उनका जो डिस्कस किया गया, तो कई चीज़ें डिस्कस की गई। जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि listing से रिलेटेड इशूज और backlog of cases से रिलेटेड इशूज। Listing से रिलेटेड इशू क्या होता है? Supreme Court में कौन सा केस किस जज के पास जाएगा, किस बेंच के पास जाएगा, इस चीज़ का डिसीजन जो है Supreme Court के Chief Justice of India लेते हैं, जिसके कारण हम उनका नाम भी एक देते हैं मास्टर ऑफ द रोस्टर, जो डिसाइड करेगा कि कौन सा केस किसके पास जाएगा। और इस बात से नाराज़गी में एक Supreme Court के जजेस का प्रेस कॉन्फ्रेंस भी होगा, आपको पता है। तो उस चीज़ की ट्रांसपेरेंसी लानी है, उस चीज़ को ट्रांसपेरेंट करेंगे कि कैसे वो listing की जानी है। साथ ही साथ आपको पता है कि इंडिया में पेंडेंसी ऑफ द केसेस बहुत हैं। हालांकि पेंडेंसी ऑफ द केसेस आपको लोअर कोर्ट में ज़्यादा मिलेंगे, Supreme Court में कम मिलेंगे। लेकिन याद रखिएगा, Supreme Court के बाद कॉन्स्टिट्यूशन के इंटरप्रिटेशन से रिलेटेड केसेस होते हैं, तो चाहे तो वो ई डब्ल्यू एस का रिजर्वेशन हो, चाहे वो जल्लीकट्टू का इशू हो, ऐसी सारी चीज़ें Supreme Court के पास अभी तक पेंडिंग है, जो कि बर्निंग इशूज हैं, देश के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो ऐसी चीज़ों का जो डिस्कशन है वो पेंडिंग है, इसलिए Supreme Court की पेंडेंसी कम हो लेकिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो इसके लिए उन्होंने वो ये भी बोला है कि भारत में जितने भी आपके कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनाने वाले केसेस हैं सबके लिए जल्दी जल्दी काम करेंगे और तीन महीने में कोशिश करेंगे कि सारे का कम से कम एक अलोकेशन हो जाए, सुनवाई शुरू हो जाए।
चलिए, तो क्या Supreme Court में इसके रिलेटेड या किसी लॉ में या कॉन्स्टिट्यूशन में कोई मेंशन है, कोई प्रोसीजर है? नहीं, there is no written rule regarding when it is held. कब ये कराया जाएगा full court meeting, किस कंडीशन में कराया जाएगा, ये कोई इसके लिए रिटन रूल नहीं है। तो जो चीज़ रिटन नहीं होती उसको हम लोग convention कहते हैं, जो कि ट्रेडिशन से बन बैठता है। जहाँ चीज़ें लिखी नहीं होती वहाँ चीज़ें जो हैं न लिखे बिना जब समझ में आने लगे कि हाँ यही करना सही है, इस चीज़ को हम लोग convention कहते हैं। ब्रिटेन का अगर बात करें, ब्रिटेन का कॉन्स्टिट्यूशन तो मोस्टली वो convention पे आधारित है। इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन मोस्टली रिटेन है, कुछ पार्ट जो है उसके convention से भी चलते हैं। Convention ये है कि Chief Justice of India कुछ इंपॉर्टेंट इश्यूज को डिस्कस करने के लिए जो कि judiciary से रिलेटेड हों, लॉ से रिलेटेड हों, पूरा लीगल सिस्टम से रिलेटेड हों, उससे रिलेटेड कुछ अर्जेंट क्रिटिकल इश्यूज को डिस्कस करने के लिए ऐसे full court meeting बुलाते हैं। यही convention है। अब एक और चीज़ यहाँ पे इंपॉर्टेंट होती है कि इंपॉर्टेंट इशू डिस्कस होते हैं, साथ ही साथ जो हाई कोर्ट और Supreme Court में जो प्रैक्टिस करते हैं एडवोकेट्स, उसमें किसको सीनियर डेजिग्नेशन दिया जाएगा, कैसे दिया जाएगा, ये चीज़ें भी जो हैं full court meeting में ही डिसाइड होती हैं। इसको कौन कराता है? Chief Justice of India की मर्जी है, वो जब कराना चाहें करा सकते हैं। और ये क्या पहली बार हुआ है? ना ना, कई बार पहले हो चुका है, हेल्ड मेनी टाइम्स बिफोर। अगर मैं कुछ इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स की बात करूं तो मार्च 2020 में जो full court meeting हुआ था इंडिया में, उसमें ये डिस्कस किया गया था कि जो पूरे पूरे लॉयर्स का एसोसिएशन था वो कह रहा था कि अब कोर्ट को हमें बंद कर देना चाहिए क्योंकि मार्च 2020 की बात थी, कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक आ गया है और हमारे बार में, that means कि लॉयर्स की साइड में बहुत लोग संक्रमित हो चुके हैं, तो हमें महामारी से बचाने के लिए सारे लोगों को कोर्ट की प्रोसीडिंग जो है ये ऑफलाइन जो चल रही है इसको बंद कर देना चाहिए। ठीक, तो यहाँ पे ये डिस्कस हुआ था मार्च 2020 में जब लॉयर्स ने पिटिशन दी थी इस चीज़ के लिए सीजेआई को। एक बड़ा इंपॉर्टेंट है जो मैं एक्चुअली मैं आपको बताना चाहता था इस लेक्चर के थ्रू, और इसका नोट्स जो है, पॉइंट्स जो हैं वो मेरे Telegram Channel A B H I N W abhinaw singh official पे डाले हुए हैं, तो आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। मई 1997 में full court meeting हुई थी, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे ये देखा गया था कि judiciary में कई जगह करप्शन है, जजेस के जो एसेट हैं वो डिक्लेयर्ड नहीं है। तो ये जो मई 1997 में जो full court की मीटिंग हुई उसमें ये कहा गया कि एवरी जज should have to declare all assets. जितना भी रियल एस्टेट में या इन्वेस्टमेंट में उनके एसेट हैं खुद के, उनके पति पत्नी के, और साथ ही साथ उनका कोई डिपेंडेंट है, बच्चा है, बुजुर्ग है, उसके भी जो एसेट हैं, ये सारी चीज़ों का डिक्लेरेशन करना पड़ेगा, वो भी रिजनेबल टाइम में। और आगे अगर कोई वो एक्विजिशन करते हैं जो सब्सटैंशियल या सिग्निफिकेंट अमाउंट का हो, तो वो भी आपको मेंशन करना पड़ेगा। एक तरह से कहें कि जजेस की प्रॉपर्टी बताने का तरीका है।
इसके लिए उन्होंने रिजॉल्व भी लिया था। रिजॉल्व मतलब क्या? एक अपना निर्णय लेके बोलना कि हाँ हम ये चीज़ को फॉलो करेंगे बहुमत से। In house procedure should be devised by the CJI. In house क्या होता है? बाहर से कोई judiciary पर नियंत्रण नहीं रखेगा, judiciary के अंदर ही डिफरेंट जजेस वगैरह मिलकर इस चीज़ पे फैसला करेंगे कि अगर किसी जज ने ये जो है इस चीज़ को फॉलो नहीं किया डिस्क्लोजर को, या एक होता है universally accepted values of just judicial life, पूरे के पूरे वर्ल्ड में judicial लाइफ की जैसे होता है ना मेडिकल लाइफ के डॉक्टर का होता है एक कसम कि हम इसको पूरा करेंगे, उसी तरीके से judicial, judicial अंडरस्टैंडिंग भी है पूरे वर्ल्ड में कि हम लोग ये चीज़ें करेंगे, ये चीज़ें नहीं करेंगे। तो पूरे वर्ल्ड में जो universally accepted without any disagreement जो वैल्यूज हैं judicial लाइफ के, वो अगर कोई जज फॉलो नहीं कर रहा है तो इन हाउस उस पर प्रोसीडिंग की जाएगी। ये जो इन हाउस का प्रोसीडिंग किया जाएगा उसके लिए सीजेआई को बोला गया था यहीं पे 1997 में कि आप एक रिमेडियल एक्शन के लिए प्रोसेस लेकर आइए अगर कोई जज जो है अपने रास्ते से बिखरता है, राइट। साथ ही साथ judicial लाइफ जो यूनिवर्सली एक्सेप्टेड है उनको तो फॉलो करना ही है, और साथ ही साथ एक डॉक्यूमेंट हमारे इंडिया में, यही चीज़ मैं बताना चाह रहा था, जो चार्टर है complete restatement of values of judicial life, ये जो चार्टर है इसमें 16 वैल्यूज बताए हुए हैं। This charter was also adopted in this adopted in this full court meeting 1997 only. ये चार्टर के 16 वैल्यूज भी फॉलो करने हैं, राइट। नीचे जो वैल्यूज हैं वो मैं आपको दिखाऊंगा एक झलक, बाकी नोट्स आप डाउनलोड कर लीजिएगा। सिग्निफिकेंस क्या है फाइनली full court meeting का? कंसेंसस बिल्ड करना, आपस में अग्रीमेंट बिल्ड करना कि अगर कोई कॉमन प्रॉब्लम है, बड़ा प्रॉब्लम है लीगल सिस्टम में, administrative practices of the court में, तो उसको जल्दी से जल्दी हम कैसे ठीक करें और अगर मिल के कोई सॉल्यूशन निकाल सकें तो निकाल सकें। तो ये जो चार्टर बना था restatement of values of judicial life Supreme Court द्वारा 1997 के इस full court meeting में, इसको हम लोग कोड ऑफ जुडिशियल एथिक्स कह सकते हैं और एक इंडिपेंडेंट फेयर और judiciary, इंडिपेंडेंट और फेयर judiciary बनाने की कोशिश करता है ताकि हमारे कंट्री में जो जस्टिस है उसका जो एडमिनिस्ट्रेशन है, जस्टिस के पीछे जो पूरा सिस्टम है उसका एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो इम्पार्शियल हो। इसके 16 पॉइंट हैं, ये पॉइंट्स आप खुद देखिए। और इसके साथ ये छोटा सा वीडियो समाप्त होता है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। नोट्स आप चाहें तो डाउनलोड कर सकते हैं A B H I N A W से, और उसके बाद सिंह लगाना है, फिर ऑफिशियल करना है। बाकी आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। Thank you so much, take care, good night, bye bye.